हेलो गाइस गाइस आप सभी लोगों का फिर से स्वागत है अपनी डेली एनालिसिस वीडियो में। गाइस आप लोग देखिए किस तरीके से जो मैंने आप लोगों को लेवल्स बताए थे, जो इससे पिछली वाली वीडियोस के अंदर मैंने लेवल्स आप लोगों को दिए थे, उन्होंने किस तरीके से मार्केट के अंदर काम किया, क्या सुपर्ब काम किया, आप लोग देख सकते हो। यहाँ पे Fin Nifty मैंने ओपन करके रखा हुआ और I hope आप लोगों को याद हो या ना हो, लेकिन दिशांत भाई को अच्छी तरीके से याद है कि मैंने आप लोगों को कौन कौन से लेवल्स दिए थे और मार्केट वहीं पर सिमट के रहेगा। मैंने आप लोगों को जो ये लेवल दिया था लगभग इक्कीस का ये जो लेवल मैंने आप लोगों को दिया था, मैंने बोला था अगर मार्केट इसके अंदर ओपन होगा तो मार्केट साइडवेज रहेगा और देखिए मार्केट साइडवेज भी रहा है। ठीक है, जो मैं बोलता हूं गाइस आप, आप लोगों के सारी चीजें आप लोगों के सा, सामने। आज के इस वीडियो के अंदर गाइस बात करने वाले कि कल कल अपन किस तरीके से मार्केट के अंदर काम करने वाले हैं और दोबारा से वो कौन सा जोन होगा जहां पे अपन बिल्कुल भी काम नहीं करने वाले और कौन सा वो जोन होगा जिसके बाहर अगर मार्केट निकलता है तो अपन सुपर वहां पे प्रॉफिट छापने वाले, मोटा पैसा वहां पे छापने वाले। देखिए कल यहाँ पे गाइस निफ्टी Fin Nifty की एक्सपायरी भी है, तो अपन ये देख रहे हैं, देखो मार्केट था आज, मार्केट के अंदर कोई उतना अच्छा खासा मोमेंटम नहीं था गाइस। अगर आप लोगों को पांच मिनट के अंदर लेके चलूं तो आप लोग देखिए पूरा का पूरा मार्केट सुबह सुबह हाँ बड़ी एक रेड कैंडल नीचे आई, उसके बाद में थोड़ा सा मार्केट ऊपर भी गया नो डाउट, लेकिन उसके बाद में तो भैया मार्केट पूरा का पूरा साइडवेज था। जो प्रीमियम का यहाँ पे डीके हुआ, पूरा का पूरा यहाँ पे प्रीमियम का डीके हो गया, कुछ भी पैसा यहाँ पे लोगों का नहीं बना है। और अगर आप लोगों को ये लेवल्स अच्छी तरीके से आप लोगों ने देखा होता, सारी चीजें उस वीडियो को अच्छी तरीके से देखी होती। देखो गाइस बहुत से लोग पता है क्या करते हैं, इसी स्किप कर करके देखते हैं, वो आगे उनको जल्दी से देखने की जल्दी होती है। मेरे भाई आप स्पीड को बढ़ा लिया करो, लेकिन स्किप करके मत देखा करो, उससे इंपॉर्टेंट बातें होती है, जो लेवल्स होते हैं उनके बारे में मैं आप लोगों को पता है, मैं वो जोन भी बताता हूं जहां पे आप लोगों को बिल्कुल काम नहीं करना है और वो जोन भी बताता हूं जहां पे अपने को बिल्कुल हंड्रेड परसेंट काम करना है। आज के इस वीडियो के अंदर गाइस वापस से यहाँ पे मैं इसको पंद्रह मिनट के अंदर करना चाहूंगा और बात करते हैं कि भैया कल यहाँ पे Fin Nifty की एक्सपायरी है तो वो कौन सा जोन होगा अपने लिए जहां पे अपन काम करने वाले और वो कौन सा जोन होगा जहां पे अपन बिल्कुल भी काम नहीं करने वाले। बाकी गाइस आप लोगों को मैंने बोला था, देखो वन डे का टाइम फ्रेम एक बार आप लोगों को मैं दिखाता हूं और आप लोगों को एक अच्छा यहाँ पे सिनेरियो बनता हुआ दिख रहा है। देखो मार्केट, ठीक है, मार्केट यहाँ पे देखो, मार्केट ऊपर ऊपर देखो यहाँ पे मार्केट ने कंसोलिडेट किया, उसके बाद में मार्केट ऊपर गया। अब यहाँ पे एक कैंडल बनी है, उसके बाद में थोड़ा सा मार्केट नीचे आया। अगर मार्केट यहां तक आता है, देखो अभी भी बाइंग के ऊपर मार्केट है, आप लोग यहां से बाइंग कर सकते हो, हो सकता है एक तगड़ा मोमेंटम यहां पे अपने को देखने को मिल सकता है। अगर आप लोग सेफ खेलना चाहते हो, बिल्कुल सेफ प्लेयर की तरह खेलना चाहते हो कि नहीं सर मैं रिस्क नहीं लेना चाहता, तो अगर भैया कल यहाँ पे कैंडल कल अगर इसके हाई को ब्रेक करेगी ना, आज की जो क्लोजिंग थी, जो 18 तारीख की क्लोजिंग थी, अगर उसके हाई को तोड़ेगी कल कैंडल, तो ऊपर के साइड में बड़ी क्वांटिटी में आप लोग पोजीशन बना के चल सकते हो। क्योंकि मैंने पिछली वाली वीडियो के अंदर क्या बोला था, अभी ऊपर की तरफ आप अपना यहाँ पे आसमान खुला पड़ा है। क्या खुला पड़ा है गाइस? अपना यहाँ पे आसमान खुला पड़ा है। और नीचे की साइड में क्या है, नीचे की साइड में अपने यहाँ पे सपोर्ट्स खड़े हुए हैं। तो ऊपर की तरफ जाने तो जितना जा सकता है, नीचे की तरफ थोड़ा सा ध्यान रखना, ठीक है। चलिए यहाँ पे Fin Nifty के लेवल्स के बारे में बात करते हैं। I hope आप, आप लोगों को सारी चीजें समझ में आ रही है, अच्छी तरीके से समझाने की कोशिश करूंगा, बिल्कुल लेवल आप लोगों को दूंगा और पर्टिकुलर प्राइस दूंगा, ठीक है। ऐसा नहीं कि भैया बारह हजार तेरह हजार नहीं, यहाँ पे पर्टिकुलर आप लोगों को प्राइस दूंगा कि वहीं से मार्केट घूम सकता है। चलिए 15 मिनट के अंदर मैं ओपन कर लेता हूं। थोड़ा सा गाइस हो सकता है देखो लैपटॉप के ऊपर शूट कर रहा हूं तो हो सकता है बार बार से ये स्क्रीन वगैरह हिले आप लोगों के सामने, ठीक है। देखिए अपने सामने गाइस जो पहला यहाँ पे मार्केट के अंदर अपने सामने जो यहाँ पे सब रजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो ही निकल के आ रहा है गाइस मेरे पास में, जो मैंने आप लोगों को बताया था यही अपने पास में दोबारा से अपने पास में यहाँ पे रेजिस्टेंस का काम करने वाला है। चलिए आप लोगों को एक बार दोबारा से मैं दिखा देता हूं, इसको एक बार दोबारा से मैं रिमूव कर देता हूं और नए शुरुआत से अपन बात करते हैं। देखिए मेरे पास में गाइस जो मुझे यहाँ पे रेजिस्टेंस दिख रहा है वो दिख रहा है गाइस ये वाला। I hope आप लोगों को पता होगा। प्राइस आप लोगों के सामने लगा के चलूंगा ताकि आप लोग नोट डाउन कर सको, सारी चीजें कर सको। ये दिए, ये देखिए लगभग जो अपने पास में गाइस यहाँ पे रेजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो क्या निकल के आया अपने पास में यहाँ पे 21,572 का अपने पास में यहाँ पे रेजिस्टेंस आ चुका है, पहला रेजिस्टेंस, ठीक है। रेजिस्टेंस तो अपने पास में यही रहेगा। अब अपन बात करते हैं सपोर्ट की कि मार्केट के अंदर सपोर्ट कहां खड़ा हुआ है। देखिए मार्केट के अंदर गाइस आप लोगों को मैंने ये रेंज बताई थी ना, अब एक बार थोड़ा सा मैं एक बार इस रेंज के बारे में आप लोगों को बताऊंगा, बाकी पहले एक बार नोट डाउन कर लीजिए, फिर एक बार रेंज के बारे में अच्छी तरीके से आपको बताऊंगा। अगर मैं सपोर्ट की बात करूं मार्केट के पास में तो जो मेरे को सपोर्ट दिख रहा है ना गाइस वो दिख रहा है ये वाला। प्राइस आप लोग मार्क कर लीजिए, ये लो भैया प्राइस लिख लो कॉपी के अंदर या कॉपी पेन आप लोग नोट डाउन कर रहे होंगे, I hope आप सभी लोग नोट डाउन कर रहे हो। लिख लो गाइस इक्कीस हजार तीन सौ सड़सठ, 21,367 का यहाँ पे अपने पास में सेकंड सपोर्ट है। नंबर वन सपोर्ट ये रहा, नंबर टू सपोर्ट अपने पास में ये रहा। ये सपोर्ट मैं क्यों कंसीडर कर रहा हूं, ये वाला सपोर्ट मैं क्यों कंसीडर कर रहा हूं अभी बताने वाला हूं ना, जल्दी क्यों है मेरे भाई, बता रहा हूं ना जल्दी क्यों है, समझो चीजों को समझो, ठीक है। ये मेरे पास में ऊपर की साइड में 21,500 क्या निकल के आया, 21,572 का पहला यहाँ पे रजिस्टर निकल के आ चुका है। नीचे की तरफ सपोर्ट की बात करूं 21,367 का अपने पास में यहाँ पे सेकंड नंबर का सपोर्ट है। फर्स्ट नंबर का पहले नंबर का बता रहा हूं, वेट करो, ठीक है। चलिए अगर इस सपोर्ट को भी मान लो कल मार्केट तोड़ देता है, अगर मार्केट इस सपोर्ट को भी मार्केट तोड़ देता है, चलिए थोड़ा सा देखो मैं इसको यहां पे, चलो ओके सारी चीजें यहां पे अच्छी तरीके से चलो। अगर मार्केट कल इसको भी तोड़ देता है तो जो मेरे पास में गाइस देखो मैं वही चीजें बताता हूं जो मुझे लगती भी है, ठीक है, जो मुझे लगती है, ऐसा नहीं कि मुझे हर जगह के ऊपर सपोर्ट दिख रहा है, रेजिस्टेंस दिख रहा है, मैं वही चीजें बताता हूं जो एक्चुअल में मुझे लगती है। चलिए अगर कल मार्केट इसको भी तोड़ेगा तो फिर मार्केट आएगा गाइस यहाँ पे, ठीक है, लगभग आप लोग मान सकते हो 21,313 के आसपास, ठीक है। प्राइस एक बार आप यहाँ पे मार्क कर देता हूं ताकि आप लोग सभी लोग नोट डाउन कर लीजिए। यहाँ पे 21,313 या 15 के आसपास, ठीक है, आप लोग मान सकते हो यहाँ पे मार्केट आएगा। अगर मार्केट इस सपोर्ट को भी मार्केट तोड़ता है गाइस, बता रहा हूं थोड़ा सा चीजों को एक बार लिख लो, उसके बाद में पूरा बता रहा हूं कि वो रेंज कौन सी है पर्टिकुलर जहां पे काम नहीं करना है और वो कौन सा जोन है जहां पे पर्टिकुलर अपने को 100% डेफिनेटली काम करना है। एक बार लिख लो यार आप लोग ताकि दोबारा बार बाद में आराम से बैठ के बात करने वाले अपन, ठीक है। अगर मार्केट इस सपोर्ट को भी तोड़ेगा तो गाइस मार्केट फिर सीधा सीधा आएगा मार्केट यहाँ पे, जस्ट अ सेकंड, यहाँ पे प्राइस मार्क कर देता हूं आप लोगों के लिए, ये लो लिख लो, नोट डाउन कर लो आप सभी के सभी लोग, लगभग 21,205 के आसपास, 4 के आसपास आप लोगों को प्राइस I hope दिख रही होगी अच्छी तरीके से। अगर मार्केट इसको भी तोड़ देता है तो लास्ट एंड फाइनल अपने पास में जो यहाँ पे सपोर्ट निकल के आ रहा है गाइस वो आ रहा है अपने पास में ये, लगभग आप लोग मान सकते हो यहाँ पे, जस्ट अ सेकंड, ये लो इक्कीस हजार बासठ का अपने पास में, ठीक है, ये अपने पास में सपोर्ट्स निकल के आ चुके हैं। I hope इनमें आप लोगों को यहाँ पे दिक्कत नहीं होगी। ऊपर के साइड में इक्कीस हजार पांच सौ बहत्तर, उसके बाद में इक्कीस हजार तीन सौ सड़सठ, उसके बाद में इक्कीस हजार तीन सौ पंद्रह, उसके बाद में इक्कीस हजार दो सौ चार, उसके बाद में इक्कीस हजार बासठ, ये अपने पास में सपोर्ट निकल के आ चुके हैं। अब मैं गाइस रेंज की जो मैं बात कर रहा हूं ना, वो रेंज यही है। देखो अगर कल मार्केट यहां पे मान लो ओपन होता है, अगर कल मार्केट यहीं पे ओपन होता है, ऊपर जाएगा, यहां पे रिटेस्ट करे, उसके बाद में अगर पोजीशन को उठाओगे आप लोग, ठीक है। देखो अगर रिटेस्ट मिले तो सुपर्ब है, वहां पे अगर रिटेस्ट अपने को मिल जाता ना तो सुपर वेल डन, वहां पे तगड़ा प्रॉफिट अपने को मार्केट बाइंग साइड के अंदर देखने को मिलेगा, रिटेस्ट मिले तो। बाकी अगर ब्रेकडाउन भी होता है, अच्छी तरीके से ब्रेकआउट भी होता है, तो आप लोग वहां पे पोजीशन बना सकते हो। बात करूं अगर कल मार्केट यहां पे खुलता है, ठीक है, यहां पे खुलता है तो देखो गाइस थोड़ा सा देखो इस रेंज के अंदर जो ये जो रेंज है आप लोगों के लिए, ये वाली ये जो रेंज है ना मेरे भाई, यहाँ पे मार्केट साइडवेज हो सकता है। देखो जब तक मार्केट इस रेंज से बाहर नहीं आएगा ना, तब तक मेरे भाई आप लोग मान सकते हो कि मार्केट क्या रह सकता है, मार्केट यहाँ पे साइडवेज रह सकता है, ये आप लोग मान सकते हो। तो मैं यही कहूंगा कि आप लोगों को इस रेंज के अंदर काम मत करना, अवॉइड करना। लगभग इक्कीस हजार पांच सौ बहत्तर से लेके इक्कीस हजार तीन सौ सड़सठ, मानता हूं थोड़ा सा पॉइंट यहाँ पे आप लोगों को ज्यादा लग रहा होगा, लेकिन देखो मार्केट थोड़ा सा गाइस ये जो रेंज है ना, यहाँ पे देखो मार्केट साइडवेज भी रह सकता है और आप लोगों का लॉस भी हो सकता है, इसलिए बाकी आपके ऊपर है। मेरा काम है लेवल्स बताना, आप लोगों को गाइडेंस करना, अच्छी तरीके से बताना। मैंने आप लोगों को बताया कि मार्केट यहाँ पे साइडवेज हो सकता है, क्यों? क्योंकि कल की मार्केट के अंदर एक्सपायरी भी है, तो जो टाइम डीके होगा ना, जो प्रीमियम का डीके होगा ना, वो ऐसे आएगा, फिर प्रीमियम ऐसे। अब लॉस कर सको तो करना काम, बाकी अगर मेरी तरह से प्लेयर हो आप लोग तो आराम से बैठ के काम करना। I hope इसमें कोई डाउट है आप लोगों का। देखिए, और कोई भी मेरे को ये नहीं बोल सकता कि सर आपके लेवल्स काम नहीं करते, वही कल वाले वही लेवल्स मैं आप लोगों को दे रहा हूं और वही चीजें मैं बता रहा हूं आप लोगों को जो मार्केट के अंदर हुई है। आप लोग जाइए मेरी पिछले वाली वीडियो को देखिए, चैनल के ऊपर अवेलेबल है किस तरीके से मेरे लेवल्स ने यहाँ पे काम किया, आप लोग देख सकते हो, सारी चीजें आप लोगों के सामने रहती हैं। चलिए अब यहाँ पे गाइस मैं बात करना चाहूंगा निफ्टी के बारे में, ठीक है, निफ्टी के बारे में बात करना चाहूंगा क्योंकि सॉरी अपन पहले बैंक निफ्टी के कर लेते हैं क्योंकि यहाँ पे वेडनेसडे को बैंक निफ्टी की एक्सपायरी है। तो चलिए एक बार अपन यहाँ पे बैंक निफ्टी की बात कर लेते हैं, उसके बाद में निफ्टी के ऊपर आते हैं। चलिए आ जाइए यहाँ पे। ओके, बैंक निफ्टी कहाँ पे भैया? ये रहा बैंक निफ्टी, ये रहा। चलिए बैंक निफ्टी के अंदर भी गाइस लेवल एक बार आप लोग देख लीजिए, कहीं गलत तो नहीं है। ये वही लेवल है जो मैंने आप लोगों को बताए थे मार्केट के अंदर, और देखिए मार्केट वहीं पे सिमट के रह गया। जो मैंने आप लोगों को लेवल्स दिया था ना कि अगर मार्केट यहां पे ओपन होता है तो मार्केट साइडवेज रहेगा, मार्केट यहां पे ओपन हुआ और पूरा का पूरा मार्केट साइडवेज। देख लो, सारी चीजें बोलता हूं आप लोगों के सामने, बोला था यहाँ पे पर्टिकुलर जोन भी बना के देता हूं आप लोगों को, लेकिन आप लोगों को क्या है ना, स्किप कर करके देखने की आदत होती है मेरे भाई। थोड़ा सा चीजों को समझो, चीजों को समझोगे तभी प्रॉफिट होगा, बाकी ऐसे तो हवाबाजी में तो करते रहो, लॉस करते रहो, एक दिन आएगा जब ट्रेडिंग वगैरह सब बंद कर दोगे, बाद में चले जाओगे, उससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। चलिए मैं एक बार मिटाना चाहूंगा और वापस से अपन यहाँ पे न्यू सिरे से, जस्ट अ सेकंड गाइस, ये लो मैं रिमूव कर देता हूं इसको। अब अपन बात करते हैं, देखो 15 मिनट का टाइम फ्रेम मैंने खोल के रखा है। बात करूं अपने पास में जो सबसे पहले गाइस रजिस्टेंस निकल के आ रहा है, वो निकल के आ रहा है ये।
ठीक है, लगभग आप लोगों को प्राइस मार्क कर देता हूं, ठीक है, प्राइस मार्क कर देता हूं, जस्ट सेकंड, ये लो प्राइस क्या आएगा इस अपने पास में लगभग अड़तालीस हजार दो सौ नौ, ये अपने पास में प्राइस है। देखो पर्टिकुलर प्राइस दे रहा हूं आप लोगों को, ऐसा नहीं है हवाबाजी कि भैया अड़तालीस हजार दो सौ नहीं, मुझे जो लग रहा है अड़तालीस हजार दो सौ नाइन, तो मैं वही बताता हूं आप लोगों को, ठीक है। ये अपने पास में पहला रेजिस्टेंस आ चुका है। और दूसरा अब गाइस, अब दूसरा देखो, ये तो मैंने दूसरा रेजिस्टेंस आप लोगों को बताया, ये दो नंबर का रेजिस्टेंस अपने पास में, ठीक है। फर्स्ट नंबर के रेजिस्टेंस की मैं बात करूं तो फर्स्ट नंबर का होगा अपने पास में ये, लगभग आप लोग मान सकते हो अड़तालीस हजार सत्तर का, ठीक है। जस्ट अ सेकंड आप लोगों को दिखाना चाहूं, ये देखिए प्राइस मार्क कर देता हूं, ये लो, ये अपने पास में सेकंड यहाँ पे रेजिस्टेंस होने वाली है। पर्टिकुलर जोन बताऊंगा कहां पे काम करना है कहां पे नहीं करना, थोड़ा सा वेट करो, ठीक है। चलिए ये अपने पास में हुआ। अब मैं यहाँ पे सपोर्ट की मैं बात करूं, जो अपने पास में सपोर्ट निकल के आ रहा है गाइस, वो निकल के आ रहा है लगभग मेरे पास में ये, जस्ट अ सेकंड, ये देखो, ये मेरे पास में कल के लिए यहाँ पे सपोर्ट आ रहा है, क्या आ रहा है लगभग इक्कीस हजार आठ सौ छब्बीस, सॉरी गाइस सैंतालीस हजार आठ सौ छब्बीस, इक्कीस हजार तो नहीं बोल रहा, माई मिस्टेक गाइस, माफ करना, कब थोड़ा सा निफ्टी का याद रह जाता है मुझे। बाकी देखो बैंक निफ्टी सैंतालीस हजार आठ सौ छब्बीस, ये अपने पास में पहला नंबर का सपोर्ट है। अगर मार्केट इसको भी तोड़ता है तो मार्केट आएगा यहां पे लगभग, चलो प्राइस को मार्क कर देता हूं, जस्ट अ सेकंड, ये लो लगभग सैंतालीस हजार छह सौ चौसठ, ये अपने पास में यहाँ पे सेकंड नंबर का सपोर्ट। अगर मार्केट इसको भी तोड़ेगा तो मार्केट फिर आएगा यहां पे लगभग यहां पे सैंतालीस हजार पांच सौ तीस, ये अपने पास में सपोर्ट मार्केट के अंदर होने वाला है। चलिए और एक बार और सपोर्ट की अपन बात कर लेते हैं, आई थिंक कोई अच्छा वाला सपोर्ट अपने को दिख जाए तो मार्केट के अंदर। चलिए बात करते हैं, आ जाइए, ये देखिए जस्ट अ सेकंड गाइस, अगर मार्केट इसको भी तोड़ता लगभग सैंतालीस हजार पांच सौ तीस को इसको तोड़ेगा मार्केट, तो जो मार्केट है ना गाइस वो आएगा यहां पे, ठीक है। यहां पे प्राइस मार्क कर देता हूं, प्राइस में मार्क कर देता हूं क्योंकि बहुत से लोगों को नोट डाउन करना रहेगा। ये देखिए सैंतालीस हजार तीन सौ सत्तानवे, लगभग आप लोग सैंतालीस हजार चार सौ कंसिडर कर सकते हो। अब अगर मार्केट मान लो इसको भी तोड़ेगा, फिर मार्केट आएगा यहां पे लगभग, चलो प्राइस को मार्क कर दिया जाए, ये लो प्राइस को मार्क कर देता है, ये लो सैंतालीस हजार एक सौ तिरानवे, ये अपने पास में गाइस सपोर्ट और रेजिस्टेंस आप लोगों के सामने मैंने निकाल के रख दिए हैं, ये देखिए, ठीक है। अपने पास में गाइस अब आप लोगों को थोड़ा सा बताना चाहूंगा, वो रेंज वो जोन बताना चाहूंगा। चलिए बात करते हैं। देखो अगर कल गाइस सुनो मेरी बात, अगर कल मार्केट यहीं पे ओपन होता ना, यहीं पे मेरे भाई थोड़ा सा वेट करना, यहां पे इस रेजिस्टेंस को तोड़ेगा तो यहां तक का टारगेट होगा, इसको तोड़ेगा तो फिर ऊपर अपने लिए वापस से दोबारा से आसमान खुला हो जाएगा, परिंदा खुला हो जाएगा। और जैसे ये खुले आसमान में जाएगा ये तगड़ी उड़ान बढ़ने की कोशिश करेगा, ध्यान रखना, ठीक है। ऊपर की साइड में देखो मार्केट अभी क्या है, ऊपर खुला हुआ आसमान है, तो अपने पास में यहाँ पे दो रेजिस्टेंस मार्केट के अंदर आ चुके हैं। पहला रेजिस्टेंस क्या आया अड़तालीस हजार सत्तर का, अड़तालीस हजार बहत्तर का, ये पहला रेजिस्टेंस आ चुका, क्योंकि मार्केट इसके ऊपर जा ही नहीं पा, मतलब गया ही नहीं। देखो आप लोगों को दिखाऊं, मार्केट ने बढ़िया कैंडल बनाई, ऊपर की साइड में नीचे आया, ऊपर जाने की कोशिश किया लेकिन यही से नीचे आ गया। तो अपने पास में क्या निकल गया है कि भैया यहाँ पे मार्केट के अंदर रेजिस्टेंस खड़ा हो चुका है, यहाँ पे सेलर से जैसे ही ऊपर जाने की कोशिश करेगा नीचे धकेलने की कोशिश की जाएगी। तो यहीं पे देख लो सारी चीजें, दूसरा, मैं दूसरा रेजिस्टेंस क्यों आप लोगों को बता रहा हूं कि 48,200 के ऊपर रेजिस्टेंस क्यों है, मार्केट ऊपर गया लेकिन यहीं से धकेला और नीचे की साइड में देख लो आप लोग, देख रहे हो आप लोग सारी चीजें। तो रेजिस्टेंस अपने पास में निकल के आ चुके हैं 48,209, 48,072, ये रेजिस्टेंस है। अब अगर कल मार्केट यहीं पे खुलता है उसके बाद में नीचे आता है, ये सपोर्ट अगर इसको तोड़ेगा, सेकंड यहाँ पे टारगेट ये होगा, इसको तोड़ेगा सेकंड ये होगा। ये देखिए ये अपने पास में सारे यहाँ पे सपोर्ट रजिस्टेंस निकल के आ चुके हैं। अब मैं इसको सपोर्ट क्यों कंसीडर कर रहा हूं, इसको सपोर्ट क्यों कंसीडर कर रहा हूं, आप लोगों ने सुना होगा कि भैया यहाँ पे पिछले दिन का यहाँ पे लो, आप लोगों ने सुना होगा यहाँ पे पिछले दिन का लो, पिछले दिन का हाई और पिछले दिन की यहाँ पे क्लोजिंग, आप लोगों ने सुनी ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। तो मार्केट का देखो यहाँ पे लो भी है और क्लोजिंग भी मार्केट ने यही पे की है, तो ये अपने लिए सबसे इंपॉर्टेंट यहाँ पे सपोर्ट निकल के आ रहा है। उसके बाद में सैंतालीस हजार छह सौ चौसठ, सैंतालीस हजार पांच सौ तीस और सैंतालीस हजार तीन सौ सत्तानवे, ये अपने पास में कल मार्केट के अंदर यहाँ पे रेजिस्टेंस होने वाला है, सपोर्ट होने वाला है। नोट डाउन आप लोग कर सकते हो और सारी चीजों को अच्छी तरीके से ध्यान में रखना है, जल्दबाजी बिल्कुल भी मत करना, आराम से आराम से कैंडल्स को देखो, वेट करो, पांच मिनट की जो कैंडल बनती है शुरू शुरू के अंदर उसको वेट करो, उसके बाद में आप लोग ऊपर की साइड में जा सकते हो, ठीक है। अड़तालीस हजार सत्तर का यहाँ पे पहला रेजिस्टेंस, यहाँ पे अड़तालीस हजार दो सौ का, अगर मार्केट इसको तोड़ देता है फिर ऊपर की तरफ मार्केट के अंदर आसमान खुला रहेगा, वो आप ऊपर की साइड में पोजीशन बना सकते हो, ठीक है। चलिए I think इसमें कोई डाउट नहीं होना चाहिए, डाउट है तो कमेंट के अंदर आप लोग मुझसे पूछ सकते हो। अब यहाँ पे बात करते हैं अपन भैया सॉरी गाइस, अब अपन बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की। अपन ने बात की यहाँ पे फिर निफ्टी की अपन ने बात की, यहाँ पे बात की अपन ने बैंक निफ्टी की, अब अपन बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की, ठीक है। और सबसे मेन बात मेरे भाई, आज यहाँ पे किसकी एक्सपायरी थी मंडे को, मंडे को थी मिड कैप निफ्टी की। एक बार थोड़ा सा बाद में दिखाऊंगा, पहले अपन निफ्टी फिफ्टी के एनालिसिस कर लेते हैं, उसके बाद में दिखाऊंगा कि भैया जो मिड कैप निफ्टी के अंदर मेरे लेवल्स ने काम किया है, आज की एक्सपायरी के अंदर जो जितना काम किया ना, ये मान के चलिए जो ये लेवल्स बता रहा हूं ना, इतने इन सभी में उतना काम नहीं किया जितना मिड कैप निफ्टी के अंदर किया है। तो जिसकी एक्सपायरी होती है मेरे भाई दिशांत यादव ऐसे ही नहीं है, जिसकी एक्सपायरी होती है उसका कुछ अलग से एनालिसिस भी होता है, सारी चीजें उसके अलग से होती है, तो हल्के में मत लेना, ठीक है, लेवल्स को। चलिए बात करते हैं निफ्टी फिफ्टी की, आ जाइए। ओके देखिए लेवल्स आप लोगों के सामने देखो, ड्रॉ वही है ना, कुछ गलत तो नहीं बता रहा गाइस। ये देखो लेवल्स अपने आप उठा लेता है, जो मैंने आप लोगों को कल लेवल्स बताए थे ये वही लेवल्स है, आप लोग जाइए वीडियो को वॉच कीजिए, आपको पता लग जाएगा, ये वही लेवल्स है सारे के सारे, देख लीजिए ना। तो इसके ऊपर गया मार्केट खुला, और जो मैंने लेवल दिया था ना आप लोगों को, ये वाला लेवल, जस्ट अ सेकंड गाइस, थोड़ा सा ऊपर इसको करना चाहूंगा, जो ये लेवल दिया था ना 21,365 का, यहीं से मार्केट ने सपोर्ट लिया ऊपर, ठीक है। यहां पे मैं वो ज्ञानबाजी नहीं, लेवल सब दे सकते हैं, लेवल सब दे सकते हैं मेरे भाई, लेकिन क्या प्राइस कोई बता सकता है? मैं चाहता तो इसको बोल सकता था 21,350, लेकिन मेरे भाई सपोर्ट तो लिए 21,365 पे, तो इस चैनल के ऊपर गाइस पर्टिकुलर प्राइस संख्या बताई जाती है कि कहां से मार्केट रिवर्स हो सकता है, जो कि अदर आई थिंक मेरे हिसाब से किसी चैनल के ऊपर नहीं बताई जाती होगी आपको, मैंने तो कभी देखा नहीं। मैंने बोला था कि भैया 21,365 से मार्केट सपोर्ट लेगा, यहीं से मार्केट ने उसी प्राइस के ऊपर मार्केट ने सपोर्ट लिया और मार्केट ऊपर गया। देख सकते हो सारी चीजें आपके सामने, कोई पीछे से कुछ भी नहीं कर रहा मैं, ठीक है। तो ये रहा अपना। चलिए अब अपन बात करते हैं कल के दिन में। देखो इसको थोड़ा सा मिटाना चाहूंगा, बाकी वो ही रहेंगे सारी की सारी चीजें, लेकिन दोबारा से आप लोगों के सामने कर देता हूं कि कोई भी आप लोगों को डाउट ना रहे। कल के दिन में गाइस अपने पास में जो यहाँ पे सपोर्ट रजिस्टेंस निकल के आ रहा है, सबसे पहला जो रजिस्टेंस निकल के आया मेरे सामने, इसको एक बार मिटाना चाहूंगा गाइस, ठीक है। चलिए इसको मिटा देते हैं। सबसे पहले जो मेरे सामने रजिस्टेंस निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है 21,491। प्राइस को मार्क कर देता हूं, नोट डाउन करते हुए चलना है। ये देखिए 21,490, ये अपने पास में पर्टिकुलर यहां पे रेजिस्टेंस है, सबसे इंपॉर्टेंट यहां पे ये रेजिस्टेंस होने वाला अपने पास में, सबसे इंपॉर्टेंट और मोस्ट इंपॉर्टेंट अपने पास में ये जो एक रेजिस्टेंस है। अगर कल मार्केट इस रेजिस्टेंस को मार्केट तोड़ देता है तो मेरे भाई इसके लिए भी आसमान खुला हो जाएगा, और जब आसमान खुला होगा तो ये भैया उड़ने की कोशिश करेगा मार्केट, ठीक है। तो उड़, अगर मार्केट उड़ता है तो अपने को पकड़ना भी आता है फिर, ठीक है। अब मैं बात करूं सपोर्ट की, तो जो अपने पास में गाइस सपोर्ट निकल के आ रहा है वो निकल के आ रहा है यही पर्टिकुलर, ये लगभग आप लोग मान सकते हो ये, ठीक है। लगभग प्राइस को मार्क कर देता हूं, ये देखिए जस्ट सेकंड, ये लो लगभग 21,366, ये अपने पास में यहां पे सपोर्ट का काम करेगा। अगर ये सपोर्ट भी टूटता है मेरे भाई, अगर ये सपोर्ट भी टूटता है तो वही रेंज मेरे भाई, रेंज की मैं बात करना चाहूंगा, ये रही वो रेंज, ठीक है, ये रही, ठीक है, ये रही रेंज, लगभग आप लोग मान सकते हो 20 पॉइंट की ये रेंज होगी। जस्ट अ सेकंड रेंज भी ड्रॉ कर देता हूं, वरना बहुत से लोग बोलेंगे सर हमने तो रेंज देखा ही नहीं। ये लो ये रेंज होगी, ये अपने लिए नो ट्रेडिंग जोन है मेरे भाई, ठीक है। यहां पे कोई भी काम नहीं करेगा। अगर किसी ने बोल दिया ना कि मैंने काम किया है तो ध्यान रखना मैं पिटाई कर दूंगा। पिटाई से मेरा मतलब लट उड़ जाएंगे यहाँ पे फिर, क्योंकि मैं नहीं चाहता मेरी ऑडियंस यहाँ पे लॉस करे भैया, दिशांत यादव की ऑडियंस लॉस करे, क्योंकि ऐसा तो नहीं हो सकता। तभी तो प्राइस बता रहा हूं, तभी तो संख्या बता रहा हूं, तभी तो नंबर बता रहा हूं, वरना ज्ञानबाजी करता यहाँ पे चला जाता, बस हो गया काम। लेकिन ऐसा नहीं। ऊपर की साइड में सबसे इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस 21,490, उसके बाद में सपोर्ट की बात करूं 21,366, उसके बाद में ये जो रेंज है मेरे भाई इसके अंदर काम नहीं करना है। अगर मार्केट इस रेंज को तोड़ता हुआ यहां पे आता है, हो सकता है मार्केट यहां पे थोड़ी देर रुके, उसके बाद में नीचे आएगा। इसलिए ये क्या है अपने पास में, नो ट्रेडिंग जोन है अपने पास में। अगर कल मार्केट इसको भी तोड़ेगा तो अपने पास में जो यहां पे नेक्स्ट सपोर्ट निकल के आ रहा है गाइस, वो आ रहा है अपने पास में ये, ठीक है। मार्केट आई थिंक यहां तक आ सकता है मार्केट, ठीक है। एक इसको भी आप लोग एक काम करो गाइस, ठीक है, ट्रैप नहीं होना अपने को, इसको भी आप लोग जोन बना सकते हो। ये लो भैया मार्केट फिर आएगा यहां पे, प्राइस एक बार मार्क कर देता हूं, बहुत से लोगों को प्राइस भी जाननी रहेगी। ये लो, ये लो लगभग इक्कीस हजार तिरासी का आप लोग मान सकते हो। अगर इसको भी तोड़ता है तो फिर जो मार्केट है गाइस वो आएगा यहाँ पे लगभग। आप लोग थोड़ा सा देखो नीचे की साइड में पास में सपोर्ट आ चुका है अपने पास में, इसलिए थोड़ा सा आप लोगों को ध्यान रखना है, ठीक है ना। ध्यान रखते हुए काम करो मेरे भाई, ध्यान रखते हुए करोगे ज्यादा लॉस नहीं होगा। ये देखो इक्कीस हजार तैंतीस का ये अपने पास में यहाँ पे सपोर्ट निकल के आ चुका है। अगर कल मार्केट इसको भी तोड़ेगा तो मार्केट गाइस यहां तक आ सकता है, ठीक है। लगभग आप लोगों को बताना चाहूं यहां तक लगभग 21,948 तक मार्केट आ सकता है। ये लो, ये अपने पास में निफ्टी फिफ्टी के अंदर मैंने आप लोगों को बताया सपोर्ट रेजिस्टेंस, एक बार दोबारा से कंफर्म कर देता हूं। ऊपर के साइड में 21,490 मोस्ट इंपोर्टेंट अपने पास में रेजिस्टेंस। सपोर्ट की बात करूं 21,366, उसके बाद में बात करूं यहां पे एक, एक गाइस मैंने प्राइस मार्क नहीं किए, जस्ट अ सेकंड थोड़ा सा यहाँ पे, ठीक है, ये लो। उसके बाद में 21,234 यहाँ पे ये लो 21,234, उसके बाद में 21,083, उसके बाद में 21,033, उसके बाद में 20,949, यहां तक मार्केट आ सकता है। अब बात करते हैं यहां पे कि कल अगर मार्केट मान लो यहां कहीं पर भी मार्केट ओपन होता है तो अपन किस तरीके से काम करेंगे। देखो अगर मार्केट यहां कहीं पर ओपन होता ना तो ये इसकी क्लोजिंग है मेरे भाई, ठीक है, ये इसकी क्लोजिंग है, तो हो सकता है मार्केट यहां पे है ऊपर चला जाए। इसलिए थोड़ा सा बात करूंगा कि इसे आप लोग ये मान के चलिए कि ये जोन के अंदर अगर मार्केट ओपन होता है तो उतना अच्छा खासा आप लोगों को प्रॉफिट नहीं होने वाला है। मैं तो साफ सीधी बात बोलता हूं, हो सकता है आप लोग यहाँ पे ट्रेड करो, लेकिन देख लेना आप लोग अगर यहाँ पे आप लोग ट्रेड करोगे हो सकता है आप लोगों का उतना अच्छा खासा प्रॉफिट ना हो। अगर इसके नीचे आता है या इसके ऊपर आता है सुपर तगड़ा प्रॉफिट होने वाला है। बस अगर 21,490 को तोड़ दिया ना फिर तो ऊपर की साइड में आसमान खुला है, ये कहीं पर भी जा सकता है। नीचे के साइड में वही है, इसको तोड़ेगा पहले आएगा इक्कीस हजार तीन सौ छियासठ पे, फिर आएगा इक्कीस हजार दो सौ चौंतीस पे, फिर आएगा इक्कीस हजार तिरासी पे और फिर आएगा इक्कीस हजार तैंतीस के ऊपर। मानता हूं मोस्ट इंपोर्टेंट यहां पे जो अपने पास में सपोर्ट निकल के आ रहा है वो आ रहा है इक्कीस हजार दो सौ चौंतीस का, ठीक है। अगर कल मार्केट यहां पे ओपन होता उसके बाद अगर नीचे आता ना तो हो सकता है यहां से मार्केट ऊपर जाने की पूरी पूरी कोशिश कर सकता है, क्योंकि जो 21,234 का यहां पे आप लोगों को जो दिख रहा है ना ये वाला सपोर्ट, ये थोड़ा सा मोस्ट इंपोर्टेंट सपोर्ट मैं इसे कंसिडर कर रहा हूं। बाकी आप सभी लोगों को पता है मेरे लेवल्स किस तरीके से काम करते हैं, तो थोड़ा सा मैं इसको मोस्ट इंपोर्टेंट बोल रहा हूं। आई होप आप सभी लोग नोट डाउन कर रहे हो, सारी चीजें आप लोगों को समझ में आ रही है। आई थिंक कोई डाउट नहीं होना चाहिए इसमें, देख सकते हो, ठीक है। लेवल्स आप लोगों को मार्केट चालू रहेगा उस टाइम पे आप लोगों को यहाँ पे टेलीग्राम के अंदर दिया जाएगा आप लोगों को। बाकी टेलीग्राम के अंदर ज्वाइन नहीं होगा, इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर लिंक है, वहां से जाके आप लोग टेलीग्राम के अंदर ज्वाइन हो सकते हो। चलिए ये तो अपन ने बात की, अब आ जाते हैं गाइस मिड कैप निफ्टी के ऊपर, देख लेते हैं कि क्या हमने जो लेवल्स दिए थे क्या एक्चुअल में एक्सपायरी के दिन क्या वो लेवल्स ने काम किया और कितना हद तक कितना एक्यूरेसी के साथ में काम किया। सर एक बार ये बता दे तो मजा आ जाएगा। चलिए आ जाता हूं मिड कैप निफ्टी के ऊपर आ जाइए। देखिए पूरा का पूरा जो लेवल्स दिया था ना गाइस आप लोगों को, वहीं पे मार्केट सिमट के रह गया, वहीं पे जो लेवल्स दिया वहीं पे मार्केट सिमट के रह गया। बोला क्या था कि अगर मार्केट यहीं पे ओपन होगा तो मार्केट साइडवेज रहेगा। ये लो पूरा का पूरा यहां पे पूरा का पूरा दिन मार्केट साइडवेज रहा।
देख रहे हो आप लोग मेरे भाई, ये तो अभी bank Nifty, Nifty fin Nifty के अंदर दिखाया था जलवा, अब देख लो मिड कैप निफ्टी के अंदर पूरा का पूरा ही साइडवेज। बोला क्या था कि अगर कल मार्केट यहीं पे ओपन होगा, मार्केट साइडवेज होगा। वीडियो जाके दोबारा से सुन सकते हो आप लोगों के सामने वीडियो। चलिए अब अगर कल दोबारा से मार्केट यहीं पे ओपन होता है तो आप लोगों को अगर इसके नीचे मार्केट 21,277 के नीचे निकलता है, प्राइस आप लोगों के सामने, चलिए दोबारा से प्राइस को नहीं लिखना चाहूंगा क्योंकि वीडियो लंबी हो जाती है फिर, ठीक है। ये देखिए अगर 21,278 के नीचे मार्केट आता है मेरे भाई, अगर 21,278 के नीचे मार्केट आता है तो आप लोगों का यहाँ पे नेक्स्ट क्या टारगेट होगा, नेक्स्ट होगा यहाँ पे ये वाला, लगभग 10,162 का टारगेट आप लोग लोगे। ऊपर के साइड में जो रेजिस्टेंस की मैं बात कर रहा हूं, थोड़ा सा मैं इसको ऊपर करना चाहूंगा रेजिस्टेंस को, ये लो, ठीक है। ऊपर के साइड में जो अपने पास में रेजिस्टेंस निकल के आ चुका है गाइस, वो आया ये, ये लो 10,336 का। अगर ये सपोर्ट भी टूटता है ना गाइस, तो अपने पास में लास्ट एंड फाइनल सपोर्ट होगा ये वाला। अब मैं बात कर लेता हूं कि कहां पे काम करना है, कहां पे नहीं करना है। अगर कल मार्केट ऊपर यहीं पे होता है ना, तो आप लोगों के पास में रेजिस्टेंस तो निकल के आ चुका है 10,336 का। अगर ये टूट जाता है तो फिर ये आसमान खुला पड़ा है, फिर ये कहीं पे भी जा सकता है, आपको पता होगा, ठीक है। अब गाइस एक सपोर्ट यहां पे और बनाना चाहूंगा आप लोगों के लिए, और वो सपोर्ट है ये वाला, ये देखिए ये वाला लगभग 10,250 का। यहां पे गाइस मैं इसे सपोर्ट इसलिए कंसीडर कर रहा हूं क्योंकि आज की जो कैंडल थी ना वो नीचे आई और यहां से ऊपर चली गई, तो अपन इसे नजरअंदाज नहीं कर सकते। हो सकता है यहां पे बायर्स, सॉरी यहां पे सेलर्स बैठे हो, तो मेरे भाई नजरअंदाज तो मैं किसी को नहीं करता हूं। आप लोगों को पता होगा कि जो भी लेवल्स आप लोगों को देता हूं वो सुपर काम करते हैं, इसलिए यहां पे ये देखिए ये लेवल्स भी आप लोग नोट डाउन प्लीज कर लीजिए यहाँ पे। चलिए ये देखिए ओके, लगभग ऊपर की साइड में 10,336, अगर इसको नहीं तोड़ पाता नीचे आता तो सपोर्ट क्या रहेगा 10,278, उसके बाद में सपोर्ट रहेगा 10,250 का, और मोस्ट इंपोर्टेंट सपोर्ट जो निकल के आ चुका है वो आ चुका है 10,163 का। मोस्ट इंपोर्टेंट याद रखना, बिल्कुल देखना है सारी चीजें। उसके बाद में 10,100 के ऊपर मार्केट आ सकता है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्या रहा है अपने पास में, ये रहा सर मोस्ट इंपोर्टेंट, तो ये बताया आपने, ओके ये अपने पास में मोस्ट इंपोर्टेंट है। मार्केट यहीं पे ओपन होता है, ऊपर के साइड में रेजिस्टेंस ये सपोर्ट ये, ये टूटेगा ये, और यहाँ पे आएगा तो पूरा पूरा चांस रहेगा कि मार्केट ऊपर जा सकता है। I hope guys आप सभी लोगों को समझ में आया, नहीं समझ में आया कमेंट करना, दोबारा से अपन अच्छी तरीके से बताने की कोशिश करूंगा। बाकी टेलीग्राम के अंदर ज्वाइन नहीं होगा, टेलीग्राम के अंदर ज्वाइन हो जाइए, वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, वहां पे जब मार्केट चालू रहता है आपको हेल्प की जाती है लेवल्स के बारे में, और जो मेरी स्ट्रेटजी है उससे मैं आप सभी लोगों को हेल्प करता हूं। तो चलिए गाइस आज की एनालिसिस वीडियो में इतना ही था, मिलता हूं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइस।